हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे Australia T twenty league Big Bash का, जो खेला जाएगा ऑस्ट्रेलिया टी ट्वेंटी लीग का मैच नंबर चौदहवा। अभी तक में तेरह मुकाबला हो चुका है ऑस्ट्रेलिया टी ट्वेंटी लीग का। अब आज नहीं कल जो खेला जाएगा वो खेला जाएगा चौदहवा मैच। चौदहवा मैच खेला जाएगा संडे पिंक और मेलबर्न ग्रीन। संडे पिंक और मेलबर्न ग्रीन का बीच जो मुकाबला होगा वो मुकाबला में कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, एवरेज स्कोर कितना बन सकता है, हाईएस्ट एवरेज स्कोर कितना बन सकता है, लो एवरेज स्कोर कितना बन सकता है, क्या बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच, कौन सा टीम पहले बैटिंग करेगा तो कितने एवरेज बन सकता है, दोनों टीम में से स्ट्रॉन्ग कौन है, कमज़ोर टीम है, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। आज इस वीडियो में बताएंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड किसे अच्छे हैं और रिसेंट के मैच में कौन फ्लॉप्स हो रहा है, सारा बात इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। चलिए यहाँ पर आ जाते हैं दोनों टीम के विकेट कीपर सेक्शन से। दोनों टीम के विकेट कीपर सेक्शन से आने के बाद देखिए J Phillips, J Phillips head to head की पहले बात कर लेते हैं। हेड टू हेड मुकाबले पांच खेले हैं, पांच मुकाबले में से दो में और शतक से एक रन मात्र चुका है, दो में शतक के करीब आसपास लगाए हैं। टी ट्वेंटी में शतक लगाना बहुत काबिलियत का बंदे होता है और साथ ही साथ यह विकेट कीपिंग से पॉइंट देगा। सेफ प्लेयर के रूप में जे फिलिप्स को अपने टीम में रख सकते हैं। और वहाँ पर बात कर लेते हैं रिसेंट का प्लेयर का, साई हल्पर जो खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है, लेकिन इनका रिकॉर्ड के बात करें रिसेंट के फॉर्म ठीक ठाक चल रहा है। जिस तरह से इनका बैटिंग ऑर्डर आता है उस कंडीशन में यह आपको ड्रीम टीम में नाम देता है। आप अगर सेफ प्लेयर के जोड़ जाना चाहते हैं जे फिलिप्स के साथ जा सकते हैं, क्योंकि ये भी बैटिंग और बॉलिंग, बैटिंग और विकेट कीपिंग दोनों से पॉइंट देगा। साई अपने भी विकेट कीपर से भी पॉइंट देगा, इसलिए इनका सिलेक्शन परसेंट हाई है, इनका सिलेक्शन परसेंट लो है। लेकिन सल्फर जो है ये खेला नहीं है हेड टू हेड मुकाबले, इसलिए इस टीम का अगेंस्ट कैसा प्रदर्शन करेगा ये कोई गारंटी नहीं है। लेकिन डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में अगर इसे लेना चाहते हैं तो एस सल्फर को आप अपने टीम में रख सकते हैं, अन्यथा इग्नोर करके जा सकते हैं। यहाँ पर आ जाते हैं बैट्समैन सेक्शन में।
बैट्समैन सेक्शन में आने से पहले जेवेस, जो जेवेस था इस ये ने एक मैच में करीबन शतक लगाया, दूसरे में 40 रन मारा, तीसरे में 10 रन, इस तरह से दो में अच्छे खासे प्रदर्शन किया, बाकी में फ्लॉप्स हुआ है। ये कब प्रदर्शन करता है? जब पहले सिडनी थंडर जो है पहले बैटिंग करे तब जाकर ये प्रदर्शन करेगा, अन्यथा ये फ्लॉप्स हो जाता है। इस कंडीशन में इसे अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं, अच्छे खासे प्लेयर है। अब बात कर लेते हैं एस सुमित। एस सुमित का रिसेंट के फॉर्म देखा जाए तो काफ़ी ज़बरदस्त है। अगर खेलेगा तो अपनी टीम में रखने के साथ साथ इसे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन हेड टू हेड मुकाबला खेला नहीं है और हेड टू हेड मुकाबला खेला नहीं है तो पिच सपोर्ट करेगा या नहीं करेगा ये थोड़ा डर का रिस्की प्लेयर के रूप में रख सकते हैं, लेकिन सेफ प्लेयर नहीं होने वाला रहे। आप भी जानते हैं जिसे ग्राउंड सूट करता है वही प्लेयर यहाँ पर अच्छे खासे प्रदर्शन कर सकता है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का पिच है। और उससे पहले मैं पिच रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। पिच रिपोर्ट जो है यहाँ पर बैलेंस पिच है, गुड फॉर पेसर है, यहाँ पर एवरेज स्कोर 143 है। Venue Sunday cricket ground S H C Sunday Australia में खेला जाएगा। जो ऑस्ट्रेलिया का ग्राउंड है वो कभी बॉलिंग का फेवर में जाता है, कभी बैटिंग का फेवर में जाता है, इसलिए आपको ना तो ज़्यादा बैट्समैन लेना है ना तो ज़्यादा बॉलर लेना है, आपको बैलेंस टीम बनाना है। अगर बैलेंस टीम बनाओगे तो आपको जो एंट्री फीस लगाए हैं वो नहीं डूबेगा। जब आपको एंट्री फीस नहीं डूबेगा तो आप मोटिवेट होकर खेल सकते हो और अच्छे खासे विन करने का संभावना बना रहेगा। ये स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं क्योंकि मैं टेलीग्राम पर एक्टिव नहीं रहता हूं। टेलीग्राम पर मैं एक्टिव इसलिए नहीं रहता हूं क्योंकि मेरा ऑडियंस बहुत कम है। आप लोग अगर सपोर्ट और प्यार करेंगे तो टेन के सब्सक्राइब होने के बाद मैं टेलीग्राम पर भी टीम क्रिएट कर कर देना चालू कर दूंगा। आप लोग से गुजारिश है कि कितना जल्दी आप मुझे टेन के सब्सक्राइब कंप्लीट करवा सकते हो। चलिए आपको ज़्यादा बात न करते हुए आप बात कर लेते हैं जे वेल्स। भाई ये थोड़ा नीचे आता है और इसे कभी बैटिंग ऑर्डर आता है कभी नहीं आता है। जब सिडनी थंडर पहले बैटिंग करेगा तो इनका चांस कम मिलता है बैटिंग आने का, लेकिन रिसेंट के मैच में अगर बैटिंग आ गया तीन चार विकेट गिरा सकता है, क्योंकि इनका भी बॉलर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पर इस रीजन में इसे आप ट्राई कर सकते हैं। सिलेक्शन परसेंट थोड़ा हाई हो गया है, लेकिन इस टीम का अगेंस्ट अच्छे खासे प्रदर्शन करता है, कभी भी फ्लॉप्स नहीं हुआ है। अब बात कर लेते हैं हेलवन। इनका लाइनअप में तो नाम है, रिसेंट के मैच ठीक ठाक करता है, लेकिन हेड टू हेड नहीं करता, नहीं खेला है। क्या प्रदर्शन करेगा कोई पता नहीं है। एड मात्र एक मुकाबले खेले हैं इस टीम का अगेंस्ट, एक मुकाबले में हेड टू हेड, एक मुकाबले में ये तीन रन बनाया है, समझो फ्लॉप से ही हुआ है। अब जो जिनका रीजन है, देखिए टेप रसन खास अच्छे प्रदर्शन नहीं किया है, लेकिन बहत्तर पॉइंट देकर गया है। अब देखिए इन सब विकेट कीपर, छः विकेट कीपर है जिसे आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन आप बैलेंस टीम बनाएंगे तो विकेट कीपर सेक्शन में उन्हें तो आप अपनी टीम में नहीं रख सकते हैं। अगर देखिए मैं इसे अपने टीम से इग्नोर कर कर इम्पोर्टेंट जो प्लेयर होगा उसी को मैं पिक, इसमें खास बात है ये कभी कल पार्ट टाइम बॉलिंग कर देता है, पार्ट टाइम बॉलिंग करता है, तो इसलिए मैं अपने इस प्लेयर को रख लिए हैं क्योंकि अच्छे खासे पॉइंट देने का संभावना इससे बना रहेगा। अब बात कर लेते हैं ओलंडर सेक्शन में। ओलंडर सेक्शन में हर कोई एम स्टोनिस के साथ जाएगा, लेकिन एम स्टोनिस रिसेंट के फॉर्म काफ़ी बुरी चल रहा है, हेड टू हेड मुकाबला नहीं खेला है, लेकिन इसका अंदर काबिलियत है। और सिडनी थंडर का जो बैट्समैन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और बॉलर भी स्ट्रॉन्ग है। एम स्टोनिस को आप चाहे तो ड्रॉप कर सकते हैं, उसके साथ ग्लेन मैक्सवेल को आप अपने टीम में रह रख लीजिए क्योंकि अच्छे खासे प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। मैं क्यों कह रहा हूं ग्लेन मैक्सवेल को, Glenn Maxwell head to head खेला है, एक मैच में ये भी शतक से भी ज़्यादा लगाया है, इसलिए head to head Glenn Maxwell का ठीक ठाक है और सिलेक्शन परसेंट हाई है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। पिच भी बैलेंस है, कभी बैटिंग करे से फ्लॉप्स होगा तो बॉलिंग से पॉइंट देगा। ग्लेन मैक्सवेल कभी कल चार ओवर कर देता है, चाहे बॉलर छः भी रहता है फिर भी दो ओवर कर देता है। अगर दो ओवर में विकेट निकाल लिया तो आपको अच्छे खासे पॉइंट देकर जाएगा। अब देखिए एम केंसको को अपनी टीम में रखना ही पड़ेगा क्योंकि रिसेंट के फॉर्म अच्छे चल रहा है, हेड टू हेड रिकॉर्ड जब जब खेलता है ठीक ठाक प्रदर्शन करता है, और पार्ट टाइम बॉलिंग भी करता है और नहीं बॉलिंग एक एक ओवर कर लेता है तो एक एक विकेट चटकाने का इनसे संभावना है, इसलिए बैलेंस टीम में है तो इसे अपने टीम में ज़रूर पिक कीजिएगा। आप बता देता हूँ डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में, डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में इमाद हासामी, अगर इमाद हासामी खेलेगा तो अपने टीम में इसे कोई भी हाल में रख सकते हैं। इनका रिसेंट के मैच काफ़ी प्रदर्शन किया है लेकिन हेड टू हेड नहीं खेला। दूसरे में है हेली कैरी, भाई हेली कैरी खेलेगा तो आप अपने टीम में इसे आंख मूंद कर नहीं कान बंद कर कर भी इसे अपने टीम में रख सकते हो, क्योंकि इस टीम के अगेंस्ट हमेशा एक विकेट दो विकेट एक विकेट दो विकेट लेकर जा रहा है और ये खेलेगा तो इसे लोग इग्नोर करके जाएगा, तो आपके लिए डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में होगा क्योंकि हेड टू हेड प्रदर्शन काफ़ी अच्छे हैं।
अब देखिए वेस्टर वेस्टर रिसेंट के मैच में थोड़ा अच्छे प्रदर्शन कर रहा है रिसेंट के मैच में हेड टू हेड में, और बैटिंग और बॉलिंग अच्छे खासा कर सकता है, क्योंकि ये जो है ओपनर तीन नंबर में करेगा, इनका बैटिंग ऑर्डर आ जाता है और स्पिनर है, बॉलिंग भी अच्छे करता है। ये अपने समय में इस टीम का अगेंस्ट नहीं प्रदर्शन कर रहा है, लेकिन दूसरे टीम का अगेंस्ट काफ़ी अच्छे प्रदर्शन किया है, इसलिए इसे अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। आप देखिए ड्रीम कार्ड के प्लेयर के रूप में एल लोधन खेलेगा तो इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है। अगले मैच में मैंने बताया हूँ ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं। ड्रीम कार्ड रिक्सी प्लेयर होगा, स्पिनर है, कभी विकेट मिलेगा कभी नहीं, लेकिन बैलेंस पिच पर हंड्रेड परसेंट चांस होता है विकेट मिलने का। अब यहाँ पर देखिए इन इमाद हुसैन का भी मैं ड्रॉप कर कर एम एस टोनिस को ड्रॉप कर कर जे ओवर्सन और तीन एक ड्रीम कार्ड ओलंडर लिया हूँ, बाकी दो ओलंडर सेव लिया हूँ। आप देखिए मैं बॉलर सेक्शन में बात कर लेते हैं। एस अवर्ट, भाई एस अवर्ट खेलेगा तो इसे अपने टीम में जरूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि इस टीम का अगेंस्ट हमेशा अच्छे प्रदर्शन कर रहा है, ठीक ठाक कर रहा है। देखिए हर्ष रूप, हर्ष रूप इस टीम का अगेंस्ट खेला नहीं, लेकिन रिसेंट के मैच अच्छे चल रहा है। डन कार्ड रिक्सी प्लेयर होगा, सिलेक्शन परसेंट भी कम है। अब यहाँ पर नाथू कैट बॉलर की दृष्टि से देखा जाए, नाथू कैट ठीक ठाक प्रदर्शन करता है, लेकिन अभी रिसेंट के मैच खेला नहीं इस टीम का against head to head recent के मैच कैसा है, लेकिन बॉलर के अंदर बहुत काबिलियत है। डन कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में ट्राई कर सकते हैं। अब बिंदुसार को तो आपको अपनी टीम में रखना होगा, क्योंकि इस टीम का अगेंस्ट भी अच्छे प्रदर्शन करता है, रिसेंट के मैच में भी अच्छे प्रदर्शन कर रहा है। इसे रखने के बाद देखिए अब यहाँ पर जे वर्ड, जे वर्ड अच्छे खासे विकेट लेकर जा रहा है, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं, एक एक विकेट निकाल के जा रहा है। जे पर्सट, पर्सट और बर्ड दोनों का अच्छे खासा है, ड्रीम कार्ड रिक्सी यूनिक प्लेयर के रूप में होगा। अब देखिए ड्रीम कार्ड का रिक्सी प्लेयर होगा S Ekwan, head to head match खेलेगा। अगर बाई चांस इसका लाइनअप में नाम शामिल रहेगा तो आप अपने टीम में जरूर रखिएगा। जब सिडनी थंडर पहले बैटिंग करेगा तब रखना, अगर सिडनी थंडर पहले बॉलिंग भी करेगा तो नहीं रखना, क्योंकि सिडनी थंडर जो है बॉलिंग करेगा तो ये आउट हो जाएगा, रन नहीं बनेगा। तो अगर सिडनी थंडर पहले बॉलिंग करे तो इसे कैप्टन और वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं, यूनिक होगा, बैलेंस पिच है, कभी भी विकेट गिर सकता है। अब यहाँ पर देखिए बेवसन इस टीम का अगेंस्ट पांच मुकाबले खेले हैं, दो में अच्छे खासे विकेट निकाल कर गया है। अब यहाँ पर देखिए मैं इन टीम का अगेंस्ट जो है तीन ये एस अवार्ड को लिया हूँ, दो बॉलर एक लिए लिया हूँ बेचांस। तीन बॉलर लेने के बाद देखिए मैंने तीन ऑलराउंडर ले लिया हूँ, तीन ऑलराउंडर लेने के बाद देखिए मैं तीन बैट्समैन ले लिया हूँ, दो विकेट कीपर ले लिया हूँ। मैंने सात चार का कॉम्बिनेशन बनाया हूँ। सात चार का कॉम्बिनेशन बनाने के बाद देखिए कैप्टन और वाइस कैप्टन ध्यान से सुनिएगा, आप भी जानते हैं जिस टीम से कैप्टन और वाइस कैप्टन अच्छे परफॉर्म कर देगा वो टीम अच्छे खासे रैंक कर जाएगा। देखिए, अगर आप कैप्टन यूनिक कैप्टन देना चाहते हैं, जब सिडनी थंडर पहले बैटिंग करेगा, यूनिक कैप्टन थोड़ा रिक्सी कैप्टन होगा, जे फिलिप्स को दीजिएगा, क्योंकि रिसान के मैच ठीक ठाक है, ग्राउंड भी बैलेंस है, कभी बैटिंग को फेवर में जाता है, कभी बॉलिंग को फेवर में जाता है। और देखिए आप यहाँ पर वाइस कैप्टन ग्लेन मैक्सवेल को ट्राई कर सकते हैं, वाइस कैप्टन के रूप में एम एस को ट्राई कर सकते हैं, अच्छे खासे प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। अगर आप बॉलिंग को फेवर में टीम बनाना चाहते हैं, अगर आप बॉलिंग को फेवर में टीम बनाना चाहते हैं तो कैप्टन के रूप में बिंदुसार और वाइस कैप्टन के रूप में इसे ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि अच्छे खासे प्रदर्शन कर लेता है। अब मैं थोड़ा यूनिक जे फिलिप्स को कैप्टन दूंगा, जब पहले बैटिंग करेगा तब डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में मैं देता हूं। वाइस कैप्टन के रूप में ग्लेन मैक्सवेल या बिंदुसार को मैं दूंगा, बिंदुसार को मैं दूंगा। सेव टीम करता हूं। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है, ध्यान से देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहेगा। मेरा टीम का फिलहाल के लिए परव्यू इस तरह से रहेगा। मैं बैलेंस के पिच के हिसाब से टीम बनाया हूँ ये डेमो के लिए। अगर सिडनी थंडर पहले बैटिंग करेगा तो मैं यूनिक कैप्टन के रूप में जे फिलिप्स को ट्राई कर सकता हूँ। अगर बॉलिंग करेगा तो मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन बॉलर को दे सकता हूं। अगर आपको वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।